हेलो स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप लॉकडाउन के नियमों का पालन करते हुए अपने घर में ही रहकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, हम आपको पढ़ाएँगे नूतन सरल हिंदी माला का पाठ चार, अभिमानी गुलाब। बच्चों, जैसा कि शीर्षक से ही पता चलता है कि गुलाब के अभिमान अर्थात घमंड के बारे में इस पाठ में बताया गया है। घमंड करना अच्छी बात नहीं, लेकिन फिर भी गुलाब को अपनी सुंदरता, अपने रूप रंग रूप रंग पर बहुत अभिमान हो गया था। हर कोई उसकी प्रशंसा किया करता था। उसे अपने परिवार के अन्य सदस्यों जैसे जड़, तना, पत्ती, कांटों आदि में भी कोई गुण दिखाई नहीं देता था। जब एक बालक ने गुलाब के उस फूल को तोड़ना चाहा तो कांटे ने उसे बचा लिया और उसका घमंड चूर चूर कर दिया। बच्चों, इस पाठ से हमें शिक्षा मिलती है कि कोई भी चीज़ छोटी या बड़ी नहीं होती, बल्कि सभी का अपना महत्व होता है। अतः हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। आइए देखते हैं अब इस पाठ के शब्द अर्थ। सुंदरता, खूबसूरती, प्रशंसा, तारीफ, गुलकंद, गुलाब की पंखुड़ियों में शक्कर मिलाकर बनाई गई एक औषधि, वृद्धजन, बूढ़े लोग, लहूलुहान, खून से सना हुआ, शर्मिंदा, शर्मसार या शर्म आना, क्षमा, माफ़ी, पोषण, बढ़ाने की क्रिया या पालन, संरक्षण, रक्षा करने की क्रिया, योगदान, सहयोग या मिलकर काम करना, अभिमानी, अपने को बड़ा समझने वाला। अब देखते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। प्रश्न नंबर वन, किसे अपनी प्रशंसा सुनने व सुनाने की आदत पड़ गई थी? अभी आपने पढ़ा था, कौन था? गुलाब को अपनी प्रशंसा सुनने और सुनाने की आदत पड़ चुकी थी। प्रश्न नंबर दो, गुलाब के फूल की पंखुड़ियों से क्या क्या बनता है? गुलाब की फूल की पंखुड़ियों से गुलाब जल व गुलकंद बनता है। प्रश्न नंबर तीन, गुलाब ने अपने परिवार के किन किन सदस्यों से गेंदे के फूल को मिलवाया? गुलाब ने अपने परिवार के जड़, तने, पत्तियों और कांटे से गेंदे के फूल को मिलवाया। प्रश्न नंबर चार, गुलाब को शर्मिंदा क्यों होना पड़ा? गुलाब के फूल को अपने रंग रूप पर बड़ा घमंड हो गया था। उसे अपने परिवार के अन्य सदस्य जैसे जड़, तना, पत्ती, कांटों आदि में भी कोई गुण दिखाई नहीं देते थे। लेकिन जब एक बालक गुलाब का घमंड चूर जब एक बालक ने उसे तोड़ना चाहा तो कांटे ने ही उसे बचाया। तब गुलाब का घमंड चूर हो गया और उसे गेंदे के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। ये थे आपके पाठ के प्रश्नोत्तर। अब है प्रश्नों के सामने सही का और सही का निशान लगाइए। गुलाब ने अपनी प्रशंसा किससे की? गेंदे से। मिट्टी की चादर तानकर कौन ज़्यादातर सोता रहता है? उसकी जड़ें। पत्तियों के चारों ओर कटाव किसे पसंद था? गेंदे को। कौन घमंड में सीधा खड़ा रहता है? तना। अब है वाक्यों के सामने सही या गलत का निशान लगाइए। जो वाक्य सही है उनके सामने आपको सही का निशान लगाना है और जो वाक्य गलत है उनके सामने आपको गलत का निशान लगाना है। जलें गुलाब के परिवार की पुरानी सदस्य थी, सही। गुलाब के पौधे का तना घमंडी था, सही। एक बालक को अपनी ओर आता देखकर गुलाब पर कोई असर नहीं हुआ, गलत। अपने परिवार के सदस्यों से क्षमा मांगी, सही। बच्चों, ये था आपका पाठ चार। इसको आपको कॉपी में करना है। और बच्चों, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।